इसलिए दोड़ते हैं? कोई है इसके दूसरी चीज़ के लिए दोड़ता है? नहीं आने वाली पीदी के शिक्षन और उनके सम्रुद्धी के क्योंकि हम उनके लिए इतना जीवन नहीं लाएं हम दो निकल जाएंगे, लेकिन हम जानेंगे बात का उनका जो जीवन है ना, वह हमारे आती है, आप क्या आत्में है, हाँ, कोई यहाँ पर्मनन्ट वीजा लेके यहाँ लेके नहीं आया, सब बाड़ो के लिए है, निकल जानेंगे, तो यह जा अन्दमस्र दिवारा के चीज ना, उसमें से अन्दा एक चीज है, उसमें दो चीजे रहती है, बेवरेज़ और नुक्रीशन, बेवरेज़ का मार्केट कितना है न, आप सोच तक नहीं सकते, इसलेडी नाम सुनाया, कितने लोगा रहे इसलेडी नाम सुनाया, सबने सुनाया, इनकी बच्ची, इनों ने पैचन डीशन, अच्छा लगता है, आप पैचन डीशन डिशन में चले जो, लेकिन बिस्क्लेडी का क्या प्रoty, तो उन्हों ने वो बेचने को निका दी, तक खरिदने कोन आए, बहुत सारी दिप्ची चीज, क्योंकि बिस्क्लेडी अल्रेडी ब्राइड बन चुपी थी और बिसलेरी ने ही पानी मार्केट में लाया था तो वो तयार थे सब लोग लेनी थे लिए क्योंति ये बिजनस तो चले गाई क्योंकि इसका सिस्टम क्या है मजबूत है सिर्फ उस सिस्टम उठाना है और उसको चलाना है तो टाटा जी ने उनको रिक्वेस्ट बेजिंग और टाटा जी ने वो खरीनने को पूरा पेपर तयार हो गया और जब वो पेपर बन रहा था बन रहा था तब वो बच्ची वहाँ बैठी थी माबाब बैठे थे ताटा जी बैठे थे जब लास साइन करनी थी सिगनेचर कि ये मुझे मैं सब छोड़के आपको दे रही है और आप इसके मालिक हो जाओगे तब उस बच्ची के दिमाग में आया पिता जी ने तो इतना जीवन पूरा लगा दिया अपना पैशन और मैं मेरा जीवन लगा रही हो अपना पैशन के लिए लेकिन जिस पैशन पर उन्होंने जो बनाया है वह ऐसे ही छोड़ने के लिए जब सिगनेचर की बारी आई उस अंगुठे की बारी आई तब वो रिच्पिचा गे और वो ताटाजी के वहाँ देखती और पूछती ए क्या मैं ये बिजन चला सकती मुझे आपको वो बेचना तो वो नहीं एकसर करता लेकिन एक अच्छा व्यक्ति मत्माइब एक अच्छा संसकार दिया ताटा जी ने यही कहा जो बिस्कलेरी का बिजनेस है वो ताटा बिस्कलेरी के नाम से चलता था क्योंकि इसलेगी तो brand बल चुका है, Tata brand बन चुका है, सिर्फ दो brand एक साथ जोड़के में चलानी वाला था, system जो आपके पिता जी ने लगाया, वो ही चलने वाला था, वो आप चलाओ या मैं चलाओ, वो system तो चलीगा थी, जब उन्हों ने कहा कि मैं चलाना चाहती हूँ, तो टाटा जी ने उनको वो, उनकी कम्पनी सुपुर कर दी और बोले कि आप करो, लेकिन हा, बेवरिजिस का बिजनेस कैसे है, बहुत बढ़ा है, इसलिए मैं भी बिजनेस आपको कॉंपिटीटर के इस साथ से निकलूगा, कॉपर टाटा पानी मार्केट में आ गया है, आप तो लुक आपः एक और आपकी, इसी आप रहती है, ये तो, दो आपके होगे, इसरी आपकी थीवरिजिस के अर उसका नाम है Ambani, मीशां Ambani बेवरिजिस है आना चाहत ति तो उन्होंने अभी क्या कॉंसा बेवरिजिस भीन देख ने देका कि विस रही। से मार्केट में ताटा जी बेवरिजिस में आ गए, कैमपा कोला माम सुना है किसीने, बहुत पहले चल गा था, कभी शाधी में चल रहे जाते थे, उसकोद खाना खिला नहीं हमारे उतनी ले नहीं थी, तो बाटली लेते लोग बैट जाते थे, आराम से पीते थे और निकल जाते थे, वोही क अभि आरहे, लेकिन डॉक्टटर-L timer ने बेवरिजिस तीस साल पहले, छारीस साल पहले हमार रह लाया है काटो, बेवरों, और पीते हो कोपी का, लिमॉन्जी का, अब क्या करते हो, तुसको पाटे हो, पाली में घोलते हो, और पीते हो, क्या मिलता है, बेवरेश, हाइडरेशन to body, नुट्रिशन to your body, इसको क्या करते हो, ज्यादा कुछ महनती है, सिस्टम भी चालू है, इसके साथ सिर्फ इसका नाम जोड़ना ह मेरा नाम जोड़ना, समझ में आ रहा है, इससे क्या करना है, जुड़ना है, जैसे टाटा बिसलेजी हुई, उन्होंने अपना नाम जोड़ा, वैसे इसको काटो, गोलो और पीलो, आसान है, बेविश, और प्राइस भी इतनी है, इसकी, बहुत नौमिल है, बच्चे से, उ इससा है, जो यह ती नहीं सकता, यह कौन ती नहीं सकता, जिसका निरणय नहीं हुआ है, जिसका निरणय हुआ है, वो जरूर पिएगा, और मार्केट में, जिसकी जरूरत है न, वो ही मार्केट में उतरता है, गलत चीज़ है, आपने आलिया भट नाम सुना है, कोई है ऐस उनको पता चला कि जो स्कीन ब्यूटी है ज्यादा देर रुखने वाही नहीं है उसते क्लॉथ का मार्केट शिरू किया क्लॉथ का मार्केट मतलब कपड़े का अन्न वस्तर निवारा अभी वस्तर बे आरही हूं वस्तर का कारोबार चुरू गया जीरो से चॉबीस तक मतलब जो इंफ्रेंट मतलब जो नहना बच्चा शिशू कहते जो शिम्न से उमर से चॉबीस महने के उमर तक है उनकी कपड़े का कारोबार चुरू किया उनका का कारोबार गया 200 करोण वच्चा से बखर आए और अभी उनकी बच्ची आई, तो बच्ची को time देना ज़रूरत है, सबसे important है बच्ची को time देना, अग्ली जंडरेशन को time देना, तो उन्हों नहीं क्या किया, वोही बजिस्निस को rewind किया, मतलब उसको बढ़ाया कि जो जीरो से चौबिस की, चौबि निर्मान के वो श्रूपी, वो नर्सिंग मदर के गाउन, जो भी जो इस इलाके में आता था, शुन्य से, मतलब प्रायर प्रेग्निंसी रहने से पहले, अलॉंग इस प्रेग्निंसी और बाद में 18 के उमर तक उनोंने बिजनस बढ़ाया, आज उनका तरन ओवर देख लो, ज जिनके हजबन कौन है, इंको जरूरत है पैसे की, घर से निकली भी नहीं ना, दूप देखी भी नहीं तो भी ए 100 साल उड़ उस रह सकती है, लेकिन एक सोशल लाइफ, एक सोशल रिस्पॉंसिबिटी और अपने बच्चे के सामने, एक प्रॉपर स्टेटस के लिए वो काम करते हैं, और भी दूसरा एक चीज़ में, कि हम प्रॉपर ये औरत के साथ औरत नहीं जुटती है, गौर्बार होलते हैं न, आज दो औरते एक साथ जूर गेंगें, बिजनिस के लिए, ईशा अंबानी और आहियाबर, दोने एक साथ आगें, दोनों भी जायंज हैं, हम कहत साथ जाधें, तो हम भी कर सकते हैं, ताकि हमारे बच्चे हमारे सामने प्राइडली देख सकते, एक सभ्सान से देख सकते, बच्चा क्या बुलेगा, क्या है बख्चे माथ की बख्चे, करो भी सब करो, ये जब आपका नाव लिया जाए, तब वो बच्चा सोचना लेकिन उनके लिए अभी ही आपको कुछ करके रखना पड़ेगा, आने वाला कोई भी आपके बच्चे के लिए कुछ भी नहीं करने वाला, अभी थोड़ी दर पहले, सिंग्स आप बोल रहे हैं कि वो बच्चे का फ्रेम जो रहता है न, वो राथ तक सोने नहीं देता है, ज बाद रखना, यहां से टेक आउफ भी करोगे न, मृत्य भी आए लिए न, तो वो शाल से आनी चाहिए, ताकि मेरे बच्चे के यह मैंने कुछ कोड़ेगा, जाने ये बाद दे मेरे बच्चे को वोही सन्मान मिलना चाहिए, जो समाज में सन्मान मिलना चाहिए, और डॉक यहां पर आ सकते हैं, वो बिजनिस कर सकते हैं, और वो सामराज खड़ा करके अपने आने वाली तीन पीडियों तक ब्राच सकते हो, तीन साल के लिए आए हो, या तीन पीडियों के लिए आए हो, आपने रहे आप कर सकते हो, अपने बच्चे को आप शक्ति को आप शक्ति एक इरनायक जो रहे वो अपने बच्चे के लिए जरूर छोड़ दी हिरा एक कखा के साथ में सब कुर्म करों दी कखा जाते हो जब छोटा लल्ला जो हम कहते कृष्णव उसको बंधा गया तो इसको गाव में खोड़ के तो वो बहुत तकलीत दे रहा था तो यश्योदा मारे उसकर खांथ एक खंबे को बांग के रग दिया खंबे को जब बांग के रग दिया और दरवाजा बंग दिया तो उसको छोटी के लिए कोई था क्या कोई था? नहीं था, कोई भी नहीं था, लेकिन उस वक्ट भी वो नामस्वरण, वसलिब आप क्या केटा हूं? वो विचार कर रहे थे, और ले किसी का क्या अच्छा करो। वो कर्म तो ऐसे करते थे कि लोगों को लगता था बुरा कर रहे लेकिन वो कर्म अच्छे करते थे इसके मंदे गए थे उस विचार धारा में क्या हुआ कि उस खंबा जो था उस खंबे में भी कुछ ऐसी चीज थी ती गलत चीज के वज़े से खंबा हुआ था तो इसका उद्भार उस वक हुआ क्योंकि साक्षा प्रिश्च भी उसके बंदे हुआ और उसी खोड़ी देर बाद वासुदेव जो उनके पिता थे वो वहां पे आके नंगव महराज उनों ने वो उनका बंधन खोल गया इससे क्या समझ में आता है आप जब बंधन में होगे न अभी इसी को छोड़ने की इसी वी मदद की तयारी में ज़रूर रहना तो जब उपर वाला आपको मदद करता है तो एक शांदार जिर्जितदी जिने के लिए अप तैयार रहतों झाल झाल झाल